बाल संग्रक्षन आयोग के सदस्य इंजीनियर अशोक यादव अपने एक दिवसी दोरे पर सोनभद्र पहुँचे उन्होंने मलिन बस्तियों के विद्यालेओं में जाकर बच्चों और उनके अविभावकों से उनका हाल जाना साथ ही शिकायत को देखते हुए बेसिक सिक्षा अधिकारी को निर्देशित भी किया कलेक्टरेट सभागार में विभागी अधिकारियों के साथ पत्रकार वार्दा करते हुए उन्होंने कहा कि बाल संग्रक्षन के मामले में चाहे वो स्वास्त या चिकित्सा हो सरकार की पूरी तरह कटिबद है कि बच्चों की खानपान से लेकर उनकी सिक्षा तक में कोई कमी न रह पाए उन्होंने मीडिया के सकरात्मक भुमिका की भी चर्चा करते हुए कहा कि आपकी सुचनाओं के सहारे ही सरकार व्यवस्थाओं को ठीक कर पाती है ऐसे में मीडिया का सहयोग भी अपेक्षित है कोई की चीज यहां हो तो कम से कम मेरे पास हमारा आपना मेंबरों का हमारा पास्टमक परोगा यहां कुछ को हमें बीच-बीच में देलते रहें के तो मैं आयो में माध्यां से उपत में चाहूँगा